हेलो दोस्तों, welcome back to my another blog. Mamta ki duniya में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। दोस्तों आज मैं जा रही हूँ shopping करने और सास बहू जा रहे हैं मिलके shopping करने। कुछ मकरसंक्रांति की shopping करनी है तो मार्केट जा रहे हैं और आप लोगों को दिखाएंगे क्या क्या हम shopping कर रहे हैं। इस टाइम पे मकरसंक्रांति के अवसर पे हम काफ़ी सारी चीज़ें की तैयारी करते हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों जो कि मतलब कुछ नियम होते हैं उनको फॉलो करना पड़ता है। इसलिए दोस्तों हम जा रहे हैं shopping करने के लिए और बने रहिए इसी प्रकार से मेरे वीडियो पे, आप लोगों को मैं दिखाती रहूँगी। यहाँ पे दोस्तों देखिए सर्दी की वजह से पौधे हैं ना कुछ मुरझाए मुरझाए से लग रहे हैं, ज़्यादा तो नहीं लग रहे हैं, थोड़ी थोड़ी लग रहे हैं। और ये मेरा मनी प्लांट कितना बड़ा हो गया, कहाँ तक जा रहा है। देखिए मैं इस प्रकार से मनी प्लांट को करी हूँ, जा रहा है मेरा मनी प्लांट। और इसको क्या बोलते हैं पता है, एक दिन हमारे दोस्तों घर पे आके मतलब वो क्या बोलते हैं सांड आया था और उसने इसको गमले को गिरा दिया, ऊपर चढ़ के आ गया था और ये गमला गिरा दिया तो गमला फूट गया है। इसको चेंज करना है, अभी जाऊंगी मार्केट तो एक गमला भी लेके आऊँगी। और अभी चलते हैं थोड़ी देर में मार्केट। कुछ हमारे यहाँ का ऐसा व्यू, ये हमारा घर है। मिलते हैं आगे।
तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं अपने गांव की मार्केट में। तो यहाँ पे काफ़ी सारे आइटम वगैरह रखे हुए थे। ये देखिए दोस्तों चोपड़ा रखे हुए हैं, जिसको जो कुछ बांटना है इस मकरसंक्रांति के त्यौहार पे तो आप बांट सकते हो। ये बहुत बड़ा एक तरीके का धर्म होता है, तो आप लोगों को भी दोस्तों ये करना चाहिए मेरे ख्याल से, जो कि छोटे से लेके आप दस रुपये के आइटम से लेके आप हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार, आपकी मर्ज़ी है दोस्तों। आप जितना भी आपके पास में गुंजाइश है उस प्रकार से आप भी लेके धर्म कर सकते हो ये मकरसंक्रांति के अवसर पर। तो हम भी गए हैं कुछ चीज़ें वगैरह लेने के लिए। तो मैं यहाँ पे गई थी तो काफ़ी सारी चीज़ें देखी अलग-अलग प्रकार के और आइटम वगैरह थे। और ये मुझे पर्स ख़ास तौर से बहुत अच्छी लगी, क्वालिटी वगैरह और डिज़ाइन वगैरह। सबसे ज़्यादा तो मुझे दोस्तों इसका कलर अच्छा लगा है, जो कि इसका कलर बहुत अच्छा था, मुझे तो बहुत पसंद आया। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ में शेयर करूं, तो यहाँ पे आप लोगों को भी दिखा रही हूँ। और काफ़ी सारी चीज़ें थी। हम मम्मी और मैं और मेरी चाची जी हैं, चाची सास वो भी गई थी लेने के लिए। और मैं दोस्तों क्या लेके आई हूँ आप लोगों को वो दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों मतलब मैं काफ़ी सारी चीज़ें लेके आए हैं जो कुछ हमें देना है। जितने हमारी गुंजाइश है दोस्तों उसके अनुसार से लेके आए हैं। ये धर्म है और ये धर्म मेरे ख्याल से गरीब लोगों को करे ना तो ज़्यादा ही सही रहता है, लेकिन हमारे कुछ रूल्स नियम ऐसे होते हैं कि जैसे कि अपने से बड़ा है तो उसको आप दे सकते हो और ब्राह्मण लोगों को दे सकते हो। ब्राह्मण तो चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, उनको तो सबको दे सकते हो। इस प्रकार का कुछ रूल्स और नियम है तो ये मेरे ख्याल से मुझे ये बिल्कुल भी रूल्स और नियम ये पसंद नहीं है। मैं तो एक बात मानती हूँ दोस्तों, जिसके पास में नहीं है उसको देना चाहिए, जिसके पास में है तो उसको देने से अपन लोगों को क्या फ़ायदा है। जो अगर हम गरीब को देना तो वो एहसान बेचारा बहुत खुश होगा। इस एक छोट गरीब लोग होते हैं ना, एक छोटी चीज़ पाके भी बहुत खुश होते हैं। अमीर को कितना बड़ा से बड़ा तोहफ़ा दे दो वो कभी खुश नहीं होता है, क्योंकि उसको पास में ऑलरेडी ये सब रहते हैं तो वो खुश क्यों होगा। तो मेरे हिसाब से ये रूल्स और ये नियम मेरे को बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। मेरा तो मन में यही है कि गरीब लोगों को देना चाहिए, लेकिन बस वही है कि जो घर के रूल्स और नियम होते हैं तो उनको फॉलो करना पड़ता है बस। नहीं तो मैं बिल्कुल भी ना दूँ, मैं तो गरीब के मतलब दे के आ जाऊँ सबको। और यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आइटम वगैरह ले आए हैं और चप्पल जो कुछ हमें देना है वो सब आइटम ले आए हैं। ये चप्पल है और बर्तन रख सकते हो, यूजफुल चीज़ें ले आए हैं। काफ़ी बड़ी बड़ी ये छाबड़ी हैं, मतलब बर्तन वगैरह आप रख सकते हो, आलू प्याज ये बांटने के लिए ही लेके आए हैं, किसी न किसी को देंगे, मतलब किसी को दें तो देना है, हमें घर में नहीं रखना है। सारे आइटम देने के लिए ही आए हैं। और एक्चुअली ये संक्रांति के टाइम पे धर्म करने से बहुत बड़ा मतलब पुण्य होता है, एक तरीके का धर्म ज़रूर करना चाहिए। और हमारे यहाँ का कुछ इस प्रकार का रूल्स है। और मम्मी ये चलनी बांटने के लिए लेके आई हैं, मम्मी ये बांटेंगी। हमारे दुकान पे रहते हैं तो पापा ने मतलब ये दे दिया है। और मैं तो कुछ गांव से भी shopping करी है, कुछ अपनी सिटी जो हमारी मेन सिटी है वहाँ जाके कुछ shopping करके लिए के आई थी। और यहाँ पे रखी है फीनी, फीनी भी मतलब पत्तल बोल सकते हो, तेरह चौदह लोगों को खाना खिलाना। तो ये फीनी और नमकीन और लड्डू ऐसे कुछ करके देना है।
दोस्तों एक जोड़ी अपने हस्बैंड के लिए भी चप्पल ले आई थी। उनकी क्या आदत है दोस्तों, चप्पल कितनी से कितनी टूट जाएगी लेकिन वो कभी खरीद कर मतलब पहनते नहीं हैं, वो टूटी हुई चप्पल ही पहनते रहते हैं। कोई कुछ बोले कि भाई जाके मार बाज़ार से ले आओ,
तो वो यही बोलते हैं कि क्या करना है, कौन देख रहा है, देख रहा है तो जिसको मतलब बुरा लगे तो मुझे ख़रीद के दे दे। मतलब उनकी ऐसी कुछ आदत है, फैमिली को खुश रखते हैं। लोग बोलते हैं जो मेन आदमी होता है घर का, तो वो अपनी खुशी कभी भी नहीं देखता है, अपना मतलब फटे हुए कपड़े पहन लेंगे, फटे हुए चप्पल पहन लेंगे, लेकिन फैमिली को हमेशा खुश करने की, खुश रखने की कोशिश करते हैं। तो यही आदत मेरे हस्बैंड में है। पूरी फैमिली को, बच्चों को कुछ चाहिए या एक्स वाई जेड जितने भी फैमिली मेम्बर हैं सभी को अगर कुछ चाहिए तो वो एक बार बोल देंगे कि हमें ये चीज़ ख़रीदना है, तो कभी भी मना नहीं करते हैं और उनको पैसे दे देंगे कि लो जाकर ले आओ, लेकिन अपने लिए वो कभी भी नहीं लाते हैं। सच बताऊं दोस्तों, तो मैंने सोचा हम सब इतनी सारी चप्पल ख़रीद रहे थे तो मैं सोचा मैं भी ख़रीद के ले आऊँ उनके लिए, तो उनके लिए मैं ये लेके आई हूँ चप्पल। यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, पौधार, रंगों डिजाइनों का भंडार है पौधार, आपके पैरों की शान है पौधार। ये चप्पल है, उनके लिए लेके आई हूँ। यहाँ पर मैं लेके आ गई हूँ क्योंकि उनकी चप्पल दोस्तों टूट गई थी, काफ़ी दिन से टूटी हुई चप्पल पहन रहे हैं, कभी लाते नहीं हैं सच बताऊँ। तो मैंने सोचा जब सारी शॉपिंग कर रहे हैं, चप्पल ले रहे हैं, तो मैं भी मैं उनके लिए लेके चली जाऊँ, तो इसलिए मैं उनके लिए भी चप्पल लेके आ गई हूँ। और डिजाइन डिजाइन काफ़ी अच्छी लगी मुझे, कंपनी है, ब्रांड है पौधार का, और काफ़ी पुराना ये ब्रांड है और काफ़ी अच्छी लगी मुझे चप्पल। उनको भी अच्छी लगी, लेकिन क्या है उनके साइज़ थोड़ी सी छोटा आ गया, बोले थोड़ा सा साइज़ छोटा है और तो चप्पल अच्छी है, लेकिन इसको मैं एक्सचेंज कर लूँगी। वो दुकानदार वाले भैया से बोल के आई थी कि अगर छोटा बड़ा हो जाए तो आप चेंज कर लेना, तो बोले कोई दिक्कत नहीं है, जान पहचान के वो दुकानदार हैं, इसलिए तो मैंने सोचा उनकी भी टूट गई हैं तो लेके चलते हैं, क्योंकि उनको तो कभी लाना नहीं है मार्केट। जबकि दोस्तों मार्केट का ही उनका काम है, एनी टाइम मार्केट में रहते हैं, लेकिन वो अपनी खुशी के लिए कभी भी मतलब ऐसे नहीं रहते हैं कि मतलब कोई चीज़ें फट गई है या टूट गई है तो अपन को नई ख़रीद के पहनना चाहिए। मतलब दिखावा नाम का चीज़ नहीं है उनके अंदर कि हमें दिखावा करना चाहिए, तो वो उनकी आदत कुछ ऐसी है। दूसर जो कोई घर के कोई भी मेंबर है, अगर मुझे भी कुछ चाहिए, मैं उनसे बोल दूँ मुझे ये चाहिए, तो कभी भी मना नहीं करते हैं कि ये मत लाओ। आप लोग तो देखते रहते हैं हमारी शॉपिंग एनी टाइम चलती ही रहती है, कभी कुछ ख़रीदना कभी कुछ ख़रीदती ही रहते हैं। तो बस दोस्तों यही है एक आज का वीडियो, और आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताना। इसी प्रकार से दोस्तों मिलते रहेंगे आपको अगले वीडियो में, और तब तक के लिए bye bye, take care, miss you. अपना ध्यान रखें, अपनी फैमिली का ध्यान रखें। बाय बाय दोस्तों।